Hello everyone, welcome again my YouTube channel mumma Bacha talks. आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हम चार साल से छोटे बच्चे को addition करना सिखा सकते हैं। जो पहले का स्टडी सिस्टम था उस टाइम पे बच्चा फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास में addition करना स्टार्ट करता था, बट अब कंपटीशन लेवल बहुत बढ़ चुका है और बच्चा अर्ली एज में ही स्टार्ट कर देता है। तो जब भी हम बच्चे को addition करवाना स्टार्ट करवाएंगे तो कभी भी हम उसको डायरेक्ट कॉपी पे plus करना नहीं सिखाएंगे। सबसे पहले हम बच्चे को फिजिकल ऑब्जेक्ट के थ्रू plus करना स्टार्ट करवाएंगे। छोटे बच्चों को मम्मा की बैंगल्स बहुत पसंद होती है, तो हम बैंगल्स से भी स्टार्ट कर सकते हैं या फिर जो भी आप ऑब्जेक्ट आपको पसंद हो। हम बच्चे को जैसे टू बैंगल्स दे देंगे और बच्चे से पूछेंगे कि बेटा अभी आपके पास कितनी बैंगल्स है, तो बताएगा टू। फिर हम उसको और ऐड करने के लिए टू बैंगल्स दे देंगे। फिर बच्चे से पूछेंगे अब आपके पास कितनी बैंगल्स है, तो बच्चा काउंट करके बताएगा फोर बैंगल्स। तो इस तरह से उस टाइम पे बच्चे की जो अ, समझने की कैपेसिटी है, बच्चा इजीली समझ जाएगा कि addition करने का मतलब कुछ चीज़ बढ़ना होता है। वो माइंड में ये क्लियर कर लेगा कि addition मतलब कुछ बढ़ना होता है, मुझे कुछ ऐड करना होता है।
इसके अलावा हम कुछ भी
डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट ले सकते हैं जो कि बच्चे को पसंद होता है। कुछ भी जो प्लेइंग करता है, खाता है, या कुछ भी ऑब्जेक्ट के थ्रू हम बच्चे को ऐड करना सिखा सकते हैं। हमारा मेन मोटो बस इतना है कि जो बच्चे की लर्निंग कैपेबिलिटी है वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाए। इसके बाद हम कॉपी पे स्विच करेंगे, हम बच्चे को कॉपी पे ऐड करना सिखाएंगे। कॉपी पे भी हम बच्चे को दो तरीके से ऐड करना सिखाएंगे। टू स्टेप में addition परफॉर्म होता है। फर्स्ट स्टेप थोड़ा लॉन्ग मेथड होता है, थोड़ा इसमें टाइम ज़्यादा लगता है। तो जो छोटा बच्चा है उसको हम स्टार्टिंग में पहले ये इजी प्रोसेस जो कि थोड़ी लॉन्ग होती है ये सिखाएंगे। जैसे कि हमें बच्चे को addition करवाना है फोर plus थ्री, तो हम बच्चे को बताएंगे कि फोर के लिए पहले आप यहाँ पे फोर लाइन बनाओ और थ्री के लिए थ्री लाइन बनाओ, और उसके बाद आप इसको टोटल काउंट करो कि कितना हुआ है। तो बच्चा इजीली काउंट करके बता देगा कि सेवन हुआ है। ऐसे ही फिर हम उसे फाइव plus थ्री का बोलेंगे, तो फाइव के लिए वो फाइव लाइन बनाएगा और थ्री के लिए थ्री लाइन, और आंसर आ जाएगा एट। ये इस मतलब ये प्रोसेस थोड़ी सी लॉन्ग होती है। जब बच्चा इसको बहुत अच्छे से करना स्टार्ट कर देता है, उसकी अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत बढ़ जाता है, तो उसके बाद फिर हम थोड़ी सी जो इससे शॉर्ट ट्रिक होती है हम उस पर स्विच करेंगे। जैसे फोर plus फाइव, तो हमें बच्चे को यहाँ पे समझाना होगा कि ऑलरेडी यहाँ पर फोर है तो हमें फोर लाइन नहीं बनाना है। अब फोर के लिए फोर लाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है तो हम डायरेक्टली फाइव के लिए फाइव लाइन बनाएंगे। और फोर ऑलरेडी है तो फोर के बाद जो नेक्स्ट नंबर आता है फाइव, फाइव से हमें काउंटिंग स्टार्ट करनी है, five six seven eight nine. तो इस तरह से हमें बच्चे को समझाना पड़ेगा कि इस ट्रिक के थ्रू उसकी, उसका टाइम बचेगा। इस पे हमें तभी स्विच करना है जब वो ऊपर वाली ट्रिक को समझ जाए। अगर बच्चा चार साल से बड़ा है तो आप उसको डायरेक्टली ये शॉर्ट ट्रिक बताइए, बट अगर बच्चा चार साल से छोटा है तो आपको पहले लॉन्ग ट्रिक उसको बतानी पड़ेगी, क्योंकि बच्चे उस टाइम पे उतने अच्छे से अंडरस्टैंड नहीं कर पाता है। आप पहले लॉन्ग ट्रिक बताइए, अगर वो लॉन्ग ट्रिक इजीली कर पा रहा है तो आप उसको फिर शॉर्ट ट्रिक बताइए। इसके अलावा जब भी आप बच्चे के पास फ्री खाली टाइम बैठे रहते हैं या फिर स्लीपिंग टाइम पे आप बच्चे से बात कर रहे होते हैं तो आप बच्चे को फिंगर्स की हेल्प से भी addition सिखा सकते हैं कि देखो बेटा ये टू फिंगर्स है, इसमें टू फिंगर्स और ऐड करेंगे तो कितना हो गया, टू फिंगर्स में वन फिंगर ऐड किया तो कितना हो गया। तो इससे बच्चे की जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है वो बहुत इम्प्रूव होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।